नमस्तार दोस्तों, जैसी क्रश्न, कैसे हैं आप सब? उमिद करती हूँ, खुश होंगे, सुखी होंगे, शंपन होंगे. जो भी हमारे वीवर से हैं, सब्स्राइबर से, दुरिया में चाहता हम दिया हमेशा खुश रहे, सुखी रहे और संपन रहे. जोस्तों, घर में शुक और सम्रिध्धी को बढ़ाने के, घर में धन लाने के, धन बढ़ाने के उपाय है, जो मैं बताती हूँ, ज्यादा तर वीडियो में ने सुक्रवार की डाली है. शुक्र यदिया आपके मजबूत हुए, तो आपके बास धन आएगा, एश्वरी आएगा, माता लक्ष्मी हमेशा आपके उपर प्रशन रहेंगे, जिस व्यक्ति के शुक्र मजबूत होते हैं, उसके घर का एश्वरी बाहर से चमलता है, धन, दौल, गाड़ी, बंगा, और आप इस चीज को खाएं और चीज अपने घर में लाकर के लगाते हैं, शुक्र आपके जबर जस्त मजबूत पनेगे, जानकरी अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके दोस्तों शेर ना दे, मुझसे बात क सब्सक्राइब के लिए सिर्फ और सिर्फ उस नमबर को डायल करें, जो चालू वीडियो में फ्रेश हो रहा हैं, 7043814299 इसके सिवाए कोई भी नमबर आप डायल करते हैं, तो आपके अपने जिबर बारी हैं, दोस्तों, सुक्र से जुड़े हुई चीजे, सुक्रवार के दिन खाना सुरू पड़ दे, सुक्र से जुड़े हुई चीजे, अपने घर में लाना सुरू पड़ दे, शुक्र से जुड़े हुए कलर के कपड़े पहना से आज के दिन सफेद या लाल रंका कपड़ then या दोनो कलर जुसमें कमबाइंग ऐसा कपड़ then अज इतना जबने हूं गहने , उतारे नUNG पहने आज के दिन घर में सोना लिकर के आए जो लोग शुक्रवार के दिन घर में सोना लाते हैं उनके उपर हमेशा मातालक्षमी की कृपा परस दें आज के दिन सोना लाए घर में पहने भी अगर सोना घर में रखा है रोज आप नहीं पहन सकते तो शुक्रवार के दिन जरूर सोना पहने, यह आपके सुक्र को मजबूत बना देता है, सुक्रवार के दिन खीर बना करके जरूर खाई, सब परिवार खीर बनाए, माता लक्ष्मी को खीर का भूग लगाए, और सब परिवार बैठ करके खीर खाई, मन की मलिनता दूर होगी दिमाग के गंदे विचार दूर भूंगे घर श्वर्ग बन जाएगा कई बार देखना आप दोश्तों घर में एक आधा भी ऐसा व्यक्ति है जिसके आचरण गंदे हैं जिसके ग्रफ खराब है तो पूरे घर के माहुल को मलीन करके रखता है कई घरों में आपने देखा होगा किसी एक व्यक्ति की हाजरी मात्र से घर पनापता जाएगा पनापता ही जाएगा आगे बढ़ता जाएगा और किसी एक व्यक्ति की हाजरी मात्र से घर नीचे ही गिरता चला जाता है तो पूरा परिवार इस उपाय को करे ताकि जिसके भी उपर खराब गरन अचत्रे की अशर हो, वो भी तुम हो जाए। सुक्रवार के दिन घर में, जिसे हम सक्कर टेटी बोलते हैं, जरूर लेकर क्या है। सक्कर टेटी सुक्र से चुड़ी हूई है। आज के दिन सक्कर टेटी का दान करें। खास करके महिलाओं में महिलाओं में सक्कर टेटी का दान कर इससे आपके शुक्र मजबूत बनेगे खास दोर से वो महिला जो नव पढ़ने थे जिनकी नई नई शादी हुई है ऐसी महिला को यदि आज के दिन आप शक्कर टेटी का दान करते हैं सक्कर टेटी देते हैं तो आपके सुक्र बज़कूर बनते हैं आज के दिन सक्कर टेटी की वेल अपने घर में लाए और गमले में लगाते हैं जमीन में भी लगा सकते हैं उत्तर दिसा में इसको लगाते हैं जब तक ये वेल आपके घर में लगी रहेगी आपके घर में धन शुक्रवार के दिन इस वेल में थोड़ा सा कच्छा दूद मिश्चित जल अर्बित करें और बुलाब की खुश्बू वाली अगरबती लगाएं केवडे की खुश्बू वाली भी लगा सकते हैं दोनों में से कुई भी खुश्बू को अगरबती अर्बित करें अगर इस वेल में फल आने सुरू हुए आपकी लाइफ में धनाना आराम से सुरू जाएगा करके दिखें कोई इसी बातों जो समझ में ना रही हो तो कांट बक्स में लिक करके पूछे हो शुबूश्बू करते रहें और हमेशा फुश्बूश्बू जैसी खुश्बूश्